नमस्कार दोस्तों today's topic is state wise small hydro power potential of India. India का स्मॉल हाइड्रो पावर प्लांट में क्या पोटेंशियल है? तो एक्चुअली थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि स्मॉल हाइड्रो पावर प्लांट और लार्ज हाइड्रो पावर प्लांट में क्या होता है। तो less than 25 megawatt is considered as a small hydro power plant और greater than 25 megawatt is considered considered as a large hydro power plant. Small hydro power plant है, it is under control of ministry of new and renewable energy और जो मोर देन 25 मेगावाट जिसको लार्ज हाइड्रो पावर प्लांट है, it is under the control of ministry of power. Basically थोड़ा सा मैं अब ये है कि आ, ये small hydro large hydro both are renewable energy, तो इसको क्यों नहीं एक मिनिस्ट्री में एक ही मिनिस्ट्री के अंडर है या क्या डिफ्रेंसिएशन है, क्यों ऐसा किया गया, तो थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ कि पहले जो लार्ज हाइड्रो पावर प्लांट थे आ, वो रिन्यूएबल एनर्जी के पार्ट नहीं थे। आ, ये मार्च 2019 में, मार्च 2019 में मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने एक नोटिफिकेशन निकाला था जिसके अंतर्गत जो लार्ज हाइड्रो पावर प्लांट है उनको भी जो है रिन्यूएबल एनर्जी का पार्ट कंसीडर कर लिया गया था। This is the main basic reason कि मार्च 2019 से पहले जो था ये डिवाइड था, 25 मेगावाट से कम वाले प्लांट को ही केवल रिन्यूएबल एनर्जी का पार्ट मानते थे। तो यहाँ पर जो मेरा बताने का पर्पज़ यही है कि जो पोटेंशियल की मैं बात कर रहा हूँ, ये potential smart hydro power power की क्या पोटेंशियल है स्टेट वाइज, उसकी बात मैं कर रहा हूँ। तो इसको एसेस किसने किया था, तो अल्टरनेट हाइड्रो एनर्जी सेंटर है, ये Indian Institute of Technology Roorkee में इस्टेब्लिश्ड है। उसने जो है कंट्री में, इस कंट्री में कितनी स्मॉल हाइड्रो पावर की पोटेंशियल हो सकती है उसने एसेस किया है स्टेट वाइज। तो हम फिगर देखते हैं स्टेट वाइज में क्या है। तो जो टोटल पोटेंशियल की हम बात करते हैं तो टोटल India की जो है स्मॉल हाइड्रो पावर में जो पोटेंशियल है twenty one point one three gigawatt के आसपास है, जिसको हम बोल सकते हैं कि मेगावाट टर्म्स में तो twenty one thousand one hundred thirty three gigawatt है। और टोटल जो लोकेशंस हैं India में जहाँ पर ये प्लांट आ सकते हैं, that is the seven thousand one hundred thirty three numbers. इतने लोकेशंस पे इतनी total cumulative capacity twenty one point one three gigawatt आ सकती है। अगर हम स्टेट वाइज में बात करें तो इसमें भी जैसे विंड की बात करें तो सेवन विंडी स्टेट्स ही थे, तो सेम हाइड्रो में भी सेम हम वैसे ही कंसीडर कर सकते हैं। हाइड्रो में भी पाँच या छः स्टेट्स ही हैं जहाँ पर फुल्ली ये कंसनट्रेटेड है। तो हम पूरा डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन अब देख लीजिए आंध्र प्रदेश का अगर हम बात करें तो आंध्र प्रदेश में थ्री फिफ्टी फाइव नंबर्स लोकेशंस हैं जहाँ पर फोर जीरो नाइन मेगावाट की कैपेसिटी आ सकती है। अरुणाचल प्रदेश में एट हंड्रेड लोकेशंस हैं जहाँ पर two zero six four megawatt की कैपेसिटी आ सकती है। असम में टू जीरो वन मेगावाट आ सकता है। बिहार में फाइव ट्वेंटी सिक्स मेगावाट आ सकता है। छत्तीसगढ़ में one zero nine eight megawatt आ सकता है। गोवा में four point seven megawatt, Gujarat two zero one megawatt, Haryana one zero seven megawatt, Himachal Pradesh Himachal Pradesh में three four six zero megawatt आ सकती है कैपेसिटी। तो यहाँ पर सबसे जो पोटेंशियल है किसी पर्टिकुलर स्टेट्स में तो वह हिमाचल प्रदेश।
जे एन के में one three one one megawatt है, लद्दाख में थ्री नाइन्टी फाइव मेगावाट है, Jharkhand two twenty seven megawatt है, Karnataka three seven two six megawatt है। तो कर्नाटका में भी काफ़ी ह्यूज पोटेंशियल है और अभी सबसे लार्जेस्ट जो इंस्टॉलेशन अभी है एज ऑन डेट तो कर्नाटका में ही है। केरला में six forty seven megawatt, Madhya Pradesh eight twenty megawatt, Maharashtra seven eighty six megawatt, Manipur ninety nine megawatt, Meghalaya two thirty megawatt, Mizoram one sixty eight megawatt, Nagaland one eighty two megawatt, Orissa two eighty six megawatt, Punjab five seventy eight megawatt, Rajasthan fifty one megawatt, Sikkim two sixty six megawatt, Tamil Nadu six zero four megawatt, Telangana one zero two megawatt, Tripura forty six megawatt, Andaman Nicobar seven point two megawatt, UP four sixty megawatt, Uttarakhand one six six four one thousand six hundred sixty four point three megawatt and West Bengal three ninety two megawatt. तो टोटल जो है आपका थर्टी वन स्टेट्स है, इनका पोटेंशियल बताया हुआ है। और जो रेड में मैंने हाईलाइट किया गया तो रेड में मैंने हाईलाइट जो वन थाउजेंड मेगावाट से ज़्यादा पोटेंशियल है वहाँ पर मैंने हाईलाइट किया गया। और आप फिगर देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश में जो है two megawatt, Chhattisgarh one megawatt, Himachal. तो अगर हम फिगर देखें तो आप देख सकते हैं two plus one three, three plus three point four six point five, six point five plus one point three, seven point eight और seven point eight, eleven point eight six, eleven point six और वन पॉइंट ट्वेल्व। तो आप देख सकते हैं थर्टीन। तो मतलब ये जो मैंने हाईलाइट किया सिक्स स्टेट्स में, तो यहाँ पर करीब करीब थर्टीन गीगावाट, मतलब out of twenty one gigawatt तो thirteen, thirteen point five gigawatt जो है इन्हीं स्टेट्स में कंसनट्रेटेड है, जस्ट लाइक विंडी स्टेट्स। तो ये टोटल आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो टोटल कैपेसिटी जो है, पोटेंशियल है बेसिकली, जो एस्टिमेटेड पोटेंशियल है, जिसको कि रुड़की, आईआईटी रुड़की ने जो आइडेंटिफाई किया है, तो टोटल पोटेंशियल आप seven one three three locations हैं जहाँ पर twenty one thousand one hundred thirty three megawatt capacity आ सकती है। तो होप दोस्तों ये जो पोटेंशियल की हम बात कर रहे हैं, अभी आज की डेट में जो India की install capacity small hydro power plant में वो अराउंड 5.5 गीगावाट के आसपास है। तो अगेंस्ट पोटेंशियल 21.1 गीगावाट हमने 5 गीगावाट ही लगाया है, तो अभी और कैपेसिटी आ सकती है। बट स्मॉल हाइड्रो प्लांट, ये हाइड्रो पावर प्लांट भी बहुत ही साइट और लोकेशन स्पेसिफिक होता है। पोटेंशियल एसेस करना और एक्चुअल में लगाना दोनों में काफ़ी ह्यूज डिफरेंस है। सोलर और विंड की तरह ईजी नहीं होता है, ये इसका गेस्टेशन पीरियड काफ़ी लॉन्ग होता है और बहुत सारे पैरामीटर्स, बहुत सारे फैक्टर्स को एसेस करने के बाद ही फिर धीरे धीरे इसको विंड की हाइड्रो की कैपेसिटी लगती है। तो होप दोस्तों जो small hydro power plant state wise जो मैंने पोटेंशियल की लिस्ट दी है और बताया है आपको सही लगा होगा। आपको सही लगा होगा तो आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। फिर आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।